हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study26 पर। और आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग देखेंगे जो बच्चे BA 1st semester के हैं और उन्होंने History पेपर को लिया है, मेजर माइनर किसी भी रूप में, आपने इतिहास को लिया है ना, और बिहार के कोई भी यूनिवर्सिटी के आप होंगे तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा इतिहास, और उसमें से जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, आप देखिएगा फर्स्ट यूनिट को हम लोग जब कंप्लीट कराए थे तो उसको हम लोग उसके मैराथन भी कराए, तो उस मैराथन को पहले देख लीजिएगा, उसमें एक घंटे में हम पूरा इंपॉर्टेंट टॉपिक को खत्म कर दिए हैं, ठीक है। उससे बाहर आपके एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं रहेगा, ये बात ध्यान से रखिएगा। अब चलिए इस वीडियो में हम लोग क्या पढ़ेंगे, तो इसमें ऑब्जेक्टिव करा देंगे, उसमें केवल और केवल सब्जेक्टिव के ऊपर पढ़े थे हम लोग। अब यहाँ पे ऑब्जेक्टिव आपका रहेगा टॉप 50 रहेगा, यानी कि यूनिट 1 से रिलेटेड जितने Objective Question बनते हैं आपके लिए वो सब यहाँ पे रहेगा, ठीक है। इसको कर लीजिएगा तो यकीन मानिए आपसे कोई भी सवाल इससे बाहर नहीं होने वाला है, ठीक है। इसको खाली ध्यान से पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ध्यान से पढ़िए और आराम से इसको कीजिए, अपने दोस्त यार में शेयर कीजिए। खुद अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं चीजों को, एकदम बेफिक्र होकर अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। तो देखिए जो भी क्वेश्चन इसमें रखा गया है ना, इसमें 25% क्वेश्चन, यानी माफ कीजिएगा 25 क्वेश्चन जो है, यानी 25 क्वेश्चन जो है जो पीछे पूछा गया है, यानी कि जो भी बच्चे एग्जाम दिए थे 2023 से 27 बैच वाले ना, उनके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन था, वो सभी यूनिवर्सिटी जैसे पाटलिपुत्रा है, तिलका मांझी है, मगध यूनिवर्सिटी है, पटना यूनिवर्सिटी है, LNMU है या फिर VKSU है, मुंगेर यूनिवर्सिटी, इन सभी यूनिवर्सिटी में जो क्वेश्चन पूछा गया था ना उसी को इसमें लेके आए हैं। यानी कि देखिएगा आपके एग्जाम में भी ये रिपीट होता है, यूनिवर्सिटी का एक नियम होता है कि जो क्वेश्चन पूछा गया वही क्वेश्चन रिपीट होता है, ठीक है। इसीलिए आपको यह भी करा देंगे ना ताकि आपका क्वेश्चन सारा क्लियर हो जाए। नए हैं तो पहले पूरे प्रीवियस वीडियो को देख लीजिए, जितना भी हम कराए हैं उसको। और जानते हैं नया जो बच्चा होता है ना उसको ये नहीं पता होता है कि क्वेश्चन कहाँ से करें, प्रीवियस क्वेश्चन जो भी है उसको भी हम कराए हुए हैं, नहीं मिलता तो कोई दिक्कत नहीं, आप कमेंट कीजिए, हम उसमें लिंक डाल देंगे, उस सब वीडियो को देख लीजिएगा, जो भी प्रीवियस क्वेश्चन का वीडियो है उसको देख के उसको पढ़ लीजिए, वहां से क्वेश्चन जरूर रहेगा, ठीक है। अब चलिए शुरू कर देते हैं, ठीक, ठीक है ना। अब देखिए इतिहास के पिता किसे कहे जाते हैं, कहा जाता है, यानी कि History के फादर ऑफ History आपसे क्वेश्चन पूछेगा, इतिहास के पिता यानी कि फादर ऑफ History कौन है, तो वो हेरोडोटस है, ठीक है। तो याद रखिएगा हेरोडोटस को इतिहास का पिता बोला जाता है, ठीक है। तो ध्यान में रखेंगे। मेगास्थनीज इसमें है तो मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम है इंडिका, इसको ध्यान में रखिएगा। चाणक्य जो है, चाणक्य को ही विष्णुगुप्त, कौटिल्य या फिर आप देखिएगा चाणक्य बोला जाता है। तो ये जो चाणक्य है ना, इनके द्वारा एक बुक लिखा गया था जिसको अर्थशास्त्र बोलते हैं, ठीक है। ये जो चाणक्य है ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में थे, ठीक है। मेगास्थनीज जो है यह भी चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे और ये भारत के नहीं थे, ये विदेशी यात्री थे। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा, इसको ध्यान में रख के याद भी रखना है, ठीक है। उसके बाद आ जाइए, दूसरा सवाल है आपके लिए, भारतवर्ष का सबसे पहली बार उल्लेख किस अभिलेख में किया गया है? जब आपको पढ़ा रहे थे सिनोनिम्स ऑफ इंडिया मतलब भारतवर्ष था, तब आपको बताए थे भारत के कई एक नाम है, जैसे भारतवर्ष है, जम्बू द्वीप है, पुराण और आपको बताए थे अशोक के अभिलेख में और पुराण में जम्बू द्वीप हमारे देश का नाम रखा गया है। आर्यावर्त भी बोला जाता है हमारे देश को, क्यों बोला जाता है? तो उसके पीछे का रीजन बताए थे, आर्यों, आर्य जो लोग हैं वो भारत जब आ गए ना, तो इसीलिए हमारे देश को आर्यावर्त बोला गया। उसी तरह हम आपको बताए थे कि भारत क्यों बोला जाता है हमारे देश को, तो इसमें बताए थे कि आपको भरत नाम का एक राजा था पहले प्राचीन भारत में, तो उसी के नाम पर हमारे देश का नाम भारत बोला गया और भारत के संतान, यहाँ के रहने वाले लोगों को भारत के संतान बोला गया। ठीक है, भारतवर्ष जो वर्ड है इसका यूज जो किया गया है ना, खारवेल के हाथी गुफा अभिलेख में किया गया है। ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा, खारवेल जो है चेदी वंश का शासक था, इसी का एक अभिलेख है हाथी गुफा अभिलेख। तो ये अभिलेख कहाँ का है? तो उड़ीसा में ये मिला है। तो इसी में जो है ना, ये इस अभिलेख में लिखवाता है कि भारत का नाम जो है वो भारतवर्ष है। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखेंगे, याद रखिएगा। अब आ जाइए दूसरे प्रश्न को देखते हुए चलिए, वेद की संख्या कितनी है? तो वेद की संख्या जो है चार है, ये सही उत्तर होगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ से सवाल कैसे बनेगा। आपसे पूछ दिया वेद की संख्या कितनी है, चार है, आप बता दीजिएगा। आपसे सवाल यह भी बन सकता है कि सबसे प्राचीन वेद कौन है, तो आपको यह बताना होगा कि सबसे प्राचीन वेद कौन है। सबसे बाद का वेद अगर पूछे तो उसको ध्यान में रखना होगा। आपको बता दें वेद की संख्या चार है, तो चार वेद हैं कौन कौन? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो ऋग्वेद जो है ना, उसमें जो है दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं, दस मंडल हैं, जो कि आपको पता होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद देखिए ऋग्वेद का जो है ना दस मंडल में से सबसे बड़ा मंडल जो है दसवां मंडल है और सबसे छोटा मंडल जो है दूसरा मंडल है, इसको भी ध्यान में रखेंगे आप। उसके बाद देखिए ऋग्वेद का तीसरा मंडल में गायत्री मंत्र का चर्चा है। उसी तरह अथर्ववेद में भी बहुत तरह की चीजों का चर्चा है, उसको धीरे धीरे से पढ़ते चलिएगा। ठीक है, अब आ जाइए सबसे प्राचीन वेद कौन है, तो यह है ऋग्वेद। ऋग्वेद को सबसे प्राचीन वेद बोला जाता है। ठीक है, ऋग्वेद की रचना जो बोली जाती है ना, वो लगभग एक हजार ईसा पूर्व से के बीच, मतलब पंद्रह सौ से एक हजार ईसा पूर्व के बीच में हो गई। लगभग पांच सौ साल में इस वेद को लिखा गया। और इस वेद को कहाँ लिखा गया, तो ये सप्त सिंधव क्षेत्र में लिखा गया। यानी कि कहने का मतलब है सप्त सिंधव क्षेत्र जो है, सिंधु नदी जो जानते होंगे, आपने पढ़ा होगा, तो सिंधु नदी के ही किनारे वाले जो भी और जो नदियां हैं सिंधु नदी की सहायक, उसी के क्षेत्र में इसको लिखा गया था। ठीक है, यानी कि आप देखिएगा ऋग्वैदिक काल जब हम आपको पढ़ाएंगे तब बताएंगे ऋग्वैदिक काल के लोग कहाँ रहते थे। ठीक है, तो वो जो सप्त सिंधव क्षेत्र है ना, वहीं रहते थे। ठीक है, तो वहीं पे इस ऋग्वेद को लिखा गया था और ये सबसे पहले लिखा गया ग्रंथ है, इसीलिए इसको ऋग्वेद को प्राचीन ग्रंथ बोला जाता है। ठीक है, तो इसको भी ध्यान में रखते हुए चलेंगे आप। अगला जो क्वेश्चन आपको ध्यान में रखना है, वेद के संकलनकर्ता कौन है, यानी वेद को संकलित करने वाला कौन है। तो वेद को संकलित करने वाला कोई और नहीं, वेदव्यास है। इनका पूरा नाम है कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। दूसरा सवाल आपके अंदर होना चाहिए, ये जो सवाल आपको अभी तुरंत कराया ना फोर्थ नंबर, कि सबसे प्राचीन वेद कौन है, ऋग्वेद है। अब आपके दिमाग में होना चाहिए सर तब सबसे नया वेद कौन है, तो वो अथर्ववेद है, उसको भी ध्यान में रखेंगे, क्योंकि यहां से भी सवाल बनेगा कि सबसे पहले कौन वेद को लिखा गया और सबसे बाद में किसको लिखा गया? तो सबसे बाद में जो है अथर्ववेद है और सबसे पहले किसको लिखा गया? ऋग्वेद को लिखा गया, ठीक है। अगले सवाल को देखते हुए चलिए। अगला सवाल जो आपकी स्क्रीन पर होगा वो ये है कि रामायण किसकी रचना है, यानी रामायण के लेखक कौन है। आपने रामायण को पढ़ा, महाभारत को पढ़ा, तो आखिर रामायण कौन लिखा था ये बताइएगा आप। तो ये वाल्मीकि जी का रामायण है, ठीक है, ये वाल्मीकि जी के द्वारा लिखा गया था। अब आपके दिमाग में होना चाहिए, सर एक बात बताइए, रामचरितमानस के लेखक कौन है? तो ये तुलसीदास हैं, ठीक है। तो इन दोनों ही ग्रंथ में राम भगवान की कहानी को लिखा गया है, राम भगवान के जीवन से संबंधित चीजों को उसमें वर्णित किया गया या चर्चा किया गया है, ठीक है। तो दोनों ध्यान में रखिएगा। ये जो रामायण है ये सात कांड में बटा हुआ है, ठीक है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। बाल कांड होता है, लंका कांड है, ये सब में ये बटा हुआ है, ठीक है। तो इस चीज को भी एकदम बेसिक रूप से ध्यान में रख लेना है। रामायण में चौबीस जो है हजार श्लोक होने के कारण इसको जो है चतुर्विंशति संहिता भी बोला जाता है, ठीक है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। यानी रामायण में कितना है, चौबीस हजार श्लोक है, ठीक है। तो ये बात भी आपके जहन में होना चाहिए, जब भी क्वेश्चन आपसे बनेगा तो ऐसे सवाल जब बनते हैं तो आप फंस मत जाइएगा, वहां पे उत्तर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आइए अगले सवाल को देख लेते हैं हम लोग। अगला सवाल है आपके लिए जो है पंचतंत्र के लेखक कौन है? तो पंचतंत्र के लेखक कोई और नहीं, विष्णु शर्मा है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए कलहन, देखिए सबों का नाम आपको पता होना चाहिए और सबों की रचना भी आपको यहीं से याद करना है, ठीक है। तो देखिए पंचतंत्र के लेखक कौन है? विष्णु शर्मा है। कलहन की रचना है राय तरंगिणी, ठीक है। राय तरंगिणी जो है इसमें किस बात की चर्चा है जानते हैं? इसमें कश्मीर के इतिहास की चर्चा है, इसमें कश्मीर के इतिहास की चर्चा है राय तरंगिणी में, ठीक है। चाणक्य जिसको विष्णुगुप्त भी बोलते हैं, कौटिल्य भी बोलते हैं, इसके बुक का नाम है अर्थशास्त्र, ठीक है। जयदेव की रचना जो है अभी तुरंत बता देंगे, थोड़ा देर पेशेंस रखिए, बाकी इन सब का याद रखिए। कलहन का है राय तरंगिणी है। उसके बाद देखिए किसका है, तो चाणक्य या कौटिल्य का अर्थशास्त्र है। और जयदेव जो है ना, इनकी रचना है गीत गोविंद। यानी आपसे पूछ रहा था गीत गोविंद किसकी रचना है, यह है जयदेव की रचना है, ठीक है। जयदेव की रचना है गीत गोविंद, इसको भी ध्यान में रखिएगा। उसके बाद आइए अगले प्रश्न को देखते हुए चलेंगे। अगला प्रश्न है ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? तो इसमें दस मंडल हैं, ठीक है। तो आपको बताए थे कि ऋग्वेद में दस मंडल है, सबसे छोटा मंडल है दूसरा, और सबसे बड़ा मंडल है जो है दसवां मंडल है, ठीक है। उसके बाद देखिए ऋग्वेद में दस मंडल हैं, तो उसमें हम आपको बताए थे दो से जो सात मंडल है, दो से सातवां नंबर तक का मंडल जो है इसको फैमिली बुक बोलते हैं, फैमिली बुक, इसी को बोलते हैं फैमिली बुक या फिर वंश मंडल बोलते हैं, ठीक है। इसी को हिंदी में बोलिएगा तो वंश मंडल, इसको वंश मंडल बोला जाता है। इसको भी ध्यान रखिएगा कि दो से सातवें नंबर तक के मंडल को वंश मंडल बोला जाता है, ठीक है। गायत्री मंत्र की चर्चा ऋग्वेद के किस मंडल में किया गया है? तो ये है तीसरे मंडल में। तो देखिए आपको ध्यान में रखना है ऋग्वेद के तीसरे मंडल में किस चीज की चर्चा है, तो गायत्री मंत्र की चर्चा है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। दूसरा ये याद रखिएगा ऋग्वेद के जो ऋग्वेद है इसमें जो है कितने सूक्त हैं, तो दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं, यानी एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, इसको भी रट लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र के तीस जो चर्चा है ऋग्वेद के तीसरे मंडल में है, ठीक है। चतुर्थ मंडल में जो है खेती से संबंधित बातों की चर्चा की गई है, ठीक है, तो उसको भी ध्यान में रख सकते हैं आप। अगला प्रश्न है उसको देखिएगा कि पुराण की संख्या कितनी है, यानी पुराण का मतलब होता है प्राचीन, जो कि सबसे प्राचीन है उसी को पुराण बोलते हैं। पुराण में किस बात की चर्चा है, तो आपको बताए थे जब आप इतिहास पढ़ते हैं तो पुराण में बहुत से राजवंशों के बारे में जानकारी मिलती है कि किस राजवंश के द्वारा भारत पर शासन किया गया और कब किया गया, उस राजवंश के कौन-कौन शासक हुए, इसके बारे में भी जानकारी मिलती है। जैसे आप पढ़िएगा मौर्य राजवंश, मौर्य वंश, तो उसके शासक हैं चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, ये सब हुए ना, तो इसके बारे में जानकारी भी पुराण से मिलती है। उसी तरह सातवाहन वंश पढ़िए तो उसके भी शासक के बारे में कहाँ से मिलती है, तो यही पुराण में इसकी चर्चा है, ठीक है। तो पुराण की संख्या जो है अठारह है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, एक बार नहीं छह सात बार पूछा गया है, यानी छह सात यूनिवर्सिटी के एग्जाम में पूछा गया है, इसीलिए इसको एकदम डबल स्टार करके याद रखना है। हो सकता है कि आपके यूनिवर्सिटी में पूछ सकता है और ऐसे सवाल जरूर पूछेंगे जो कि पूछा गया है, ठीक है, और जो इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है मत्स्य पुराण किस वंश से संबंधित है, यानी जो मत्स्य पुराण है वो किस वंश से संबंधित है, इसको ध्यान में रखना होगा आपको। मत्स्य पुराण जो है सातवाहन वंश से संबंधित है। इसको याद करने का हम एक ट्रिक बताए थे आपको कल, कल के वीडियो में जो मैराथन हम कराए हैं उसको देखना है आपको, और उसमें हम आपको बताएं बहुत से ट्रिक से उसमें चीजों को हम क्लियर किए थे। तो उसमें बताए थे कि मत्स्य पुराण जो है बाबू ये जो है सातवाहन वंश से संबंधित है। उसमें आपको ट्रिक बताए थे कैसे याद करना है, उसको देख लीजिएगा, वहां पे आपको समझ में आ जाएगा। गुप्त वंश से संबंधित कौन पुराण है, तो आपको ध्यान रखना है वायु पुराण। वायु पुराण जो है गुप्त वंश से संबंधित है। तो इसको भी याद करने का एक ट्रिक बता देते हैं। गुप्त होता है क्या, वायु को आप कभी नहीं देख सकते, उसको ना तो छू सकते, उसको अनुभव कर सकते हैं केवल, ठीक है, कि आपको हवा चलते हुए अनुभव होता है, आप ना तो देख सकते ना ही उसको छू सकते। आप बोलिएगा सर पेड़ पौधा का जो पत्ता उत्ता हम हिलते देखते हैं सो वो भी तो हवा है, तो वो नहीं है हवा बच्चों, वो हवा के वजह से हिल रहा है, हवा आपको नहीं दिख रहा है, पेड़ पौधा का पत्ता हिलता हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो हवा को आप नहीं देख सकते ना ही पकड़ सकते, इसीलिए बोला जाता है कि गुप्त हो, होता है वो हवा, इसीलिए उसको जोड़िएगा। वायु जो है हवा होता है और वो गुप्त वंश से संबंधित है, यानी ये गुप्त रहता है, ठीक है, यानी नुका हुआ रहता है, इसको ध्यान में रखना है। उसके बाद आइए अगले प्रश्न को देख लीजिए। अगला प्रश्न है विष्णु पुराण किस वंश से संबंधित है, तो ये है मौर्य वंश से संबंधित। तो आपको बताए थे मोर जो, मोर जो पक्षी होता है उसको कौन रखते हैं, विष्णु भगवान रखते थे अपने अगल बगल में, इसीलिए ये विष्णु पुराण से संबंधित है। इसको याद करने का ट्रिक बताए हैं, ऐसा नहीं है कि यही सही है, ये सही नहीं है जो हम आपको बता रहे हैं, लेकिन याद करना पड़ेगा कि विष्णु पुराण जो है मौर्य वंश से संबंधित है, यहाँ से सवाल पूछेगा, ये भले सही है, लेकिन वो जो बोले थे ना विष्णु भगवान के बगल में रहता है मोर उर ये सब, इसीलिए इसका नाम पड़ा विष्णु पुराण, ये सब नहीं है, ये गलत चीज है, ठीक है, ये सही नहीं है, इसको याद करने का तरीका है ये, ठीक है।
उसके बाद देखिए दाय भाग किसकी रचना है? ये जीमूतवाहन की दाय भाग है, इसको ध्यान में रखिएगा। चाणक्य की रचना आपको बता ही दिए, अर्थशास्त्र है। विज्ञानेश्वर की अभी बताएंगे, पाणिनि की अष्टाध्यायी है, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो ये सभी क्वेश्चन को एकदम रट्टा मार के अपने दिमाग में सेटअप करके रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है मिताक्षरा, ये किसकी रचना है? ये विज्ञानेश्वर की रचना है, ठीक है। तो देखिए जीमूतवाहन का दाय भाग, चाणक्य का अर्थशास्त्र, विज्ञानेश्वर की है मिताक्षरा और पाणिनि का है अष्टाध्यायी। तो यानी इसका याद रखिएगा, पाणिनि का अष्टाध्यायी है, वो जो बुक है अष्टाध्यायी ना, वो संस्कृत भाषा में लिखा गया है और संस्कृत व्याकरण पर लिखा गया पहला किताब है, ठीक है। यही अष्टाध्यायी पर जानते हैं बाद में पतंजलि नामक एगो विद्वान हुए, वो लिखे थे पतंजलि ऋषि के द्वारा जो है ना, बाद में आप देखिएगा पतंजलि ऋषि के द्वारा योग सूत्र लिखा गया था, वही जो है पतंजलि का महाभाष्य लिखा गया था, यही अष्टाध्यायी पर टीका लिखे थे वो, ठीक है। तो इसको भी ध्यान रखिएगा, अष्टाध्यायी के लेखक पाणिनि है और महाभाष्य किसकी रचना है तो वो पतंजलि की है और पतंजलि के द्वारा योग सूत्र की भी रचना करी गई थी या की गई थी, ठीक है। इसको ध्यान में रखेंगे, अच्छे से याद रखना चाहिए। अब देखिए दशरागी युद्ध की चर्चा ऋग्वेद के किस मंडल में की गई है? तो ये देखिए सातवें मंडल में दशरागी युद्ध की चर्चा है। पहले आपको समझा देते हैं, ऋग्वेद में दस मंडल है, तो दस मंडल का मतलब होता है दस अध्याय सोचिएगा उसको, ठीक है। तो पहले अध्याय में जो है ना, पहले इंजीनियर का चर्चा है। इंजीनियर मतलब वो जो कि आप जानते हैं, इंजीनियर के बारे में तो आप जानते हैं, तो वो इंजीनियर कौन था जिसके बारे में चर्चा है, तो वो गृत्समद ऋषि था, उसका चर्चा है, ठीक है। दूसरा जो ऋग्वेद का मंडल है उसमें जो है ना हलवाहे के गीत की चर्चा है, यानी कि जो खेती करता था हलवाहा, जो हल जोतता था, उसके मतलब गीत से संबंधित बात उसमें कहा गया था। तीसरा मंडल में आप देखिएगा इसमें जो है गायत्री मंत्र की चर्चा है। चौथा मंडल में देखिएगा खेती से संबंधित बात की चर्चा है। पांचवा मंडल उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। छठा मंडल जो है वो भारद्वाज ऋषि का है, इसको ध्यान रखिएगा। सातवां मंडल जो है दशरागी युद्ध से संबंधित है। और आठवां मंडल आपको याद रखना है, उसमें बहुत सी महिला जो ऋषि हैं उनकी चर्चा है, महिला जो विदुषी हैं उनका नाम दिया गया है, जैसे अपाला, घोषा, विश्ववारा, ये सब का नाम, लोपामुद्रा, ये सब का नाम वहां पे मिलेगा आठवें मंडल में। और नौवां मंडल का याद रखिएगा ये सोम देवता से संबंधित है, यानी ये जो नौवां मंडल होता है ना वो सोम देवता को समर्पित है। और दसवां मंडल जो है ऋग्वेद का वो सबसे बड़ा है। देखिए दसों मंडल को हम दिए रिवीजन करा आपका, ठीक है। अगर पढ़े हैं तो ठीक है, नहीं पढ़े हैं तो बाबू आप देख लीजिए पीछे जाके क्लास देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। अच्छी चीजें आपको जब भी पढ़नी होती है ना तब आपको अच्छे से गहनता से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सवाल पूछता है तो इसीलिए आपको पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। अगला सवाल है, शूद्र शब्द की चर्चा सबसे पहली बार किस मंडल में की गई है? तो वो दसवें मंडल में की गई है। अब देखिए दसवां मंडल के बारे में आपको बता देते हैं। दसवां मंडल में जो है ना, इसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये चारों वर्ण के बारे में चर्चा की गई है। ये जाति नहीं था उस समय, ऋग्वेद के समय में, ऋग्वेदिक काल में ये सब जाति नहीं थे, ये सब वर्ण था, यानी कि चार वर्ण थे उस समय। कौन कौन? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इसके बारे में चर्चा जो है ना दसवें मंडल में किया गया। आपसे अगर हम पूछ देते ऋग्वेद के किस मंडल में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र की चर्चा है, तो आपको जवाब देना होता है कि वो दसवां मंडल है, ठीक है। आपसे अगर क्वेश्चन पूछ दे कि ब्राह्मण के बारे में सबसे पहली बार चर्चा ऋग्वेद के किस मंडल में, तो वह भी दसवां मंडल होगा, ठीक है। तो ये सब ध्यान में रखना पड़ेगा आपको, ठीक। उसके बाद देखिए भारतीय संगीत का जनक किस वेद को माना जाता है, ये याद रखिएगा, यहाँ से सवाल बना हुआ है, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखना है कि भारतीय संगीत का जनक जो है सामवेद को बुलाया जाता है, ठीक है। सामवेद का अर्थ ही होता है गायन, यानी जिसमें गीत संगीत के बारे में चर्चा मिलती है। उसके बाद देखिए सामवेद में एक चीज और ध्यान में रखिएगा, इसी वेद को जो है ना भगवान श्री कृष्ण का नाम तो आप जानते ही होंगे, भगवान कृष्ण के बारे में आप जानते सुने होंगे, तो वो जो बोलते हैं ना हम वेदों में जो है सामवेद हैं, यानी कि भगवान कृष्ण खुद को बोलते हैं हम वेदों में सामवेद हैं, इसीलिए मतलब इस बात को भी ध्यान में रखिएगा कि भगवान कृष्ण अपने आप को वेद में क्या बोलते हैं, तो सामवेद बोलते हैं, ठीक है। और सामवेद में ही भारतीय संगीत, गीत, ये सब की चर्चा है। इसी में आप देखिएगा भारतीय संगीत के सारे गामा पाधा निसा जो सात सुर है ना हमारे संगीत के, सारे गामा पाधा निसा, इसके बारे में भी चर्चा इसी में किया गया है, किसमें, सामवेद में, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखिएगा। और यज्ञ से संबंधित जो वेद है वो है यजुर्वेद, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे आप। आ जाइए अगले सवाल को देख लीजिए। जादू टोना, तंत्र मंत्र और भूत प्रेत की जानकारी किस वेद में मिलती है? तो ये देखिए सवाल पूछ रहा है, तो इसमें चारों वेद का नाम दे दिया है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। अब बताइए कि किस वेद में जादू टोना है या फिर तंत्र मंत्र है या भूत प्रेत का चर्चा है, तो ये है अथर्ववेद में, ठीक है। तो अथर्ववेद जो है ना ये सबसे बाद का वेद है, यानी सबसे नया वेद है, आपको बताए थे। इसमें बीस कांड की चर्चा है, मतलब बीस ये एक तरह मंडल की चर्चा है, ठीक है। और इसी में जो है ना अथर्ववेद में ही जादू टोना, तंत्र मंत्र, भूत प्रेत, उसके बाद देखिए बीमारी के बारे में चर्चा है, औषधि के बारे में चर्चा है, चिकित्सा के बारे में चर्चा है, यही अथर्ववेद में, ठीक है। इस सबको ध्यान में रखिएगा। चिकित्सा हो या औषधि हो, ये आपसे पूछे कौन वेद में चर्चा है, तो बोलिएगा अथर्ववेद में है। आपसे अगर पूछे देखिए तंत्र मंत्र, भूत प्रेत, जादू टोना, इसका चर्चा कहाँ पे है, तो अथर्ववेद बोलिएगा। आपको बोले यज्ञ से संबंधित जानकारी कहाँ मिलता है, तो बोलिएगा यजुर्वेद में। आपसे बोले कि किस वेद में भारतीय संगीत के बारे में जानकारी मिलता है, तो वो है सामवेद, ठीक है। ऐसे ही याद करना है, आप हमारी बातों को खाली सुन लीजिए ना, आपको सब कुछ याद रहेगा। बाद में आप बोलिएगा कि हाँ एकदम काम कर गया जो भी आप बताए थे, ठीक है। उसके बाद देखिए सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? आपको उपनिषद पढ़ाए थे जिसमें मुंडको उपनिषद पढ़ाए थे, बृहदारण्यक उपनिषद पढ़ाए थे, मांडुक्य उपनिषद बोले थे, आपको दो तीन उपनिषद का बात बताए थे, ईशो उपनिषद बताए थे। तो उसी में आपसे पूछ रहा है सत्यमेव जयते के बारे में किस उपनिषद में चर्चा किया गया है, तो ये देखिए मुंडको उपनिषद में सत्यमेव जयते की चर्चा है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। छांदोग्य उपनिषद जो है ना, इसमें एक बात बता देते हैं, इसमें बोला गया है जो शरीर में आत्मा होता है ना वो तिल से भी छोटा होता है। तिल एक होता है ना अनाज, ठीक है, यानी आप सोचिए अनाज का एक दाना जो होता है ना उससे भी छोटा होता है हमारे शरीर का आत्मा। ये बात बोला गया कहाँ पे? छांदोग्य उपनिषद में, ठीक है। उसके बाद याद यह भी रखना है कि मांडुक्य उपनिषद या मुंडको उपनिषद जो है इसमें सत्यमेव जयते की चर्चा है, और मांडुक्य उपनिषद जो है ना वो सबसे छोटा उपनिषद है, ठीक है। तो ये सभी हर एक उपनिषद से रिलेटेड आपको थोड़ा बहुत बात को ध्यान में रखना है जो कि क्वेश्चन बन सकता है आपसे, ठीक है। अगले प्रश्न को देखिए, इस बार क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, कल्हण की राजतरंगिणी में कुल कितने श्लोक हैं, यानी कि कितने श्लोक की चर्चा इसके राजतरंगिणी में किया गया है। तो ऑप्शन है सात हजार श्लोक, आठ हजार श्लोक या नौ हजार श्लोक या पंद्रह हजार श्लोक। तो इसमें सही उत्तर आपको चुनना था कि आखिर कितने श्लोक के बारे में राजतरंगिणी जो है कल्हण की उसमें चर्चा की गई है। पहली बात यही ध्यान में रखिए कि कल्हण के द्वारा जो है ना राजतरंगिणी एक किताब है उसको लिखा गया था, ठीक है। उसमें जो है आठ हजार श्लोक की चर्चा है। एक बात ध्यान में रखिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा कि राजतरंगिणी के लेखक कौन है, तो वो कल्हण है, ठीक है। दूसरा बात, इसमें कितने श्लोक है, तो आठ हजार। और आपसे एक क्वेश्चन जो बना है, जो क्वेश्चन पूछा गया है आपके जो सीनियर हैं आपसे पहले वाले एग्जाम में, वो पूछा गया था कि जो राजतरंगिणी है वो कितने तरंग में बटा हुआ है, ये कितने तरंग या भाग में बटा हुआ है, ये आपसे पूछ, पूछा था, यानी कितने अध्याय में बटा हुआ है, तो आठ अध्याय में बटा हुआ है, ठीक है। तो यानी राजतरंगिणी आठ अध्याय में बटा हुआ है, इसमें आठ हजार श्लोक है और ये जो है किसकी रचना है, कल्हण की रचना है। इतना बात आपको इससे संबंधित याद रखना होगा, ठीक है। कल्हण की राजतरंगिणी में कहाँ के इतिहास की जानकारी मिलती है, ये सवाल आपको ध्यान में रखना है। ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। देखिए क्वेश्चन जो पूछा है ना उसको ज्यादा लिए हैं, इसलिए लिए हैं ना कि आपको ये पता चले कि क्वेश्चन कैसे पूछा था और आपके एग्जाम में भी पूछा जाएगा। क्योंकि आप देखिएगा ना हर एक यूनिवर्सिटी के एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा था ना दूसरे यूनिवर्सिटी में भी वो रिपीट हो रहा था, यानी वही क्वेश्चन रिपीट कर देता था चार पांच क्वेश्चन, ठीक है। इसीलिए हो सकता है कि क्वेश्चन जो पूछा गया उससे आपको पांच ही छह को क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में भी रिपीट हो गया तो आप सोचिए ना पांच छह क्वेश्चन अगर आ गया तो दस नंबर पंद्रह नंबर तो आपको बेनिफिट दे जाएगा ना। इसीलिए आप उसको पूरा करके जाइए, क्योंकि आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा, एफर्ट नहीं लगाना पड़ेगा, बस आपको देख लेना है, ठीक है। तो देखिए कल्हण की राजतरंगिणी में कहाँ के इतिहास की जानकारी मिलती है, तो ऑप्शन है दक्षिण भारत के इतिहास की, कश्मीर के इतिहास की, या फिर बंगाल के इतिहास की, या पाकिस्तान के इतिहास की। आपको सही उत्तर चुनना था, ठीक है। तो इसका सही उत्तर होगा ना बच्चों कश्मीर के इतिहास की। ये जो राजतरंगिणी है कल्हण की, ये जो कल्हण है ना ये कश्मीर के इतिहासकार थे, यानी कश्मीर में ही इनका जन्म हुआ था और वहीं के इतिहासकार भी हैं। तो इनके जो बुक है ना इसमें कश्मीर के इतिहास के बारे में जानकारी मिलता है, यानी कि कश्मीर के राजा जो भी हुए उनके बारे में ये बहुत अच्छे से लिखे हैं, ठीक है। ये अपने बारे में और कश्मीर के इतिहास के बारे में लिखने के साथ साथ इनका जो बुक है ना बहुत मोटा भी है, इसमें बहुत मतलब आठ तरंग है, आठ हजार जो श्लोक है, ये सबको भी ध्यान में रख के चलिएगा, ठीक है।
अगला सवाल है कि मेगास्थनीज किसके समय भारत आया था? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के समय भारत आया था, ये याद रखिएगा, ठीक है। अशोक के समय भी बहुत लोग आए थे, अलग अलग लोग आए थे, उसको ध्यान में नहीं रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेगास्थनीज के बारे में याद रखिए। अब देखिए इसके बारे में थोड़ा सा और कंसेप्ट आपको बता दें। मेगास्थनीज जो था ना, ये राजदूत था, ठीक है। तो ये राजदूत किसका था? तो सेल्यूकस निकेटर, जिसको जो है ना सेल्यूकस निकेटर जो है ना, इसी को जो आप देखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य जो है हरा देता है, ठीक है। ये विदेशी शासक रहता है, इसको जो है चंद्रगुप्त मौर्य हरा देता है सेल्यूकस निकेटर को, और इसी की बेटी से चंद्रगुप्त मौर्य जो है शादी कर लेता है, जिसका नाम हेलेना होता है, ठीक है। हेलेना से जब चंद्रगुप्त मौर्य शादी करता है ना, तो उसी के साथ जो है ना ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में मेगास्थनीज आता है। मेगास्थनीज को सेल्यूकस निकेटर बोलता है कि तुम जाओ चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में और वहां से जो भी आपको नॉलेज मिले ना उसको लिख के आओ। यही मेगास्थनीज भारत आता है, भारत के बारे में लिखता है कि भारत में बहुत अच्छी शासन व्यवस्था है, उसके बारे में चर्चा करेगा। फिर ये बोलेगा कि ये मध्य देश के जो लोग हैं ना वो मांस वगैरह नहीं खाते हैं। यही मेगास्थनीज अपनी पुस्तक लिखता है, इंडिका उसका नाम है, क्या है? इंडिका। ये बुक का नाम याद रखिएगा, इंडिका। इंडिका किसकी रचना है बोलेगा तो मेगास्थनीज की रचना है, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखिएगा, यही रचना भी ये करता है। और उसमें किसके बारे में जानकारी मिलता है आपको ये भी पूछ देता हूँ, तब आप बोलिएगा वो भारत के इतिहास से संबंधित जानकारी मिलता है कि इसमें इंडिका में, ठीक है। उसके बाद देखिए फाहियान किसके समय भारत आया? तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय, ये गुप्त वंश का शासक है चंद्रगुप्त द्वितीय, इसकी उपाधि थी विक्रमादित्य, इसी के समय में फाहियान आया था। फाहियान जो है ना, इसका जो नाम था ओरिजिनल वो था कुंड था इसका नाम, ठीक है। और इसके द्वारा एक बुक लिखा गया, इसका नाम था क्या जानते हैं, फो क्यो की। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि फाहियान की रचना का नाम क्या है, फो क्यो की, ये रचना है इसकी, किसकी, फाहियान की। तो इसको भी ध्यान रखिएगा। देखिए मेगास्थनीज का रचना इंडिका था और फोक्यो की किसका है, फाहियान का है। और ये किसके दरबार में आया, चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसको बोलते हैं विक्रमादित्य, उसके दरबार में आया था, ठीक है। अब अगला सवाल है हवेन सांग जो किसके दरबार में आया था, तो ये हर्षवर्धन के दरबार में आया था, ठीक है। इसको भी ध्यान में रखिएगा कि हवेन सांग जो है हर्षवर्धन के दरबार में आया था। और ये जो है ना इसके द्वारा एक बुक लिखा गया, ये भी ध्यान में रखना होगा आपको, सी यू और की, ये इसके बुक का नाम है, सी यू की। देखिए ये चाइना का लोग था ना, इसीलिए ये लोग जानवे करते हैं, चीन का लोग चांग चुंग चुआंग करते रहता है, इसी तरह बोलता है, तो इसी तरह इसके बुक का नाम भी था सी यू की, ठीक है। ये हेवेनसांग की किताब है और ये हर्षवर्धन के दरबार में आया था, ठीक है। उसके बाद देखिए भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है, तो भारतीय पुरातत्व यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कि इसके जो फाउंडर हैं या जनक हैं वो कौन है, तो अलेक्जेंडर कनिंघम है, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखिएगा कि भारतीय पुरातत्व का जनक अलेक्जेंडर कनिंघम को बोला जाता है। और अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा ना आप देखिएगा सांची के स्तूप को खोजा गया था, और बहुत से अभिलेख को पढ़ा गया था, ठीक है, इसीलिए इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हमारे इतिहास में, ठीक है। उसके बाद देखिए अभिलेखों के अध्ययन, यानी अभिलेख जो हम लोग पढ़ते हैं उसको क्या बोलते हैं, अभिलेख के अध्ययन को बोलते हैं एपिग्राफी। ये क्वेश्चन पूछा गया था कि एपिग्राफी का मतलब क्या होता है, तो बोलिएगा अभिलेख का अध्ययन। अगर आपसे पूछ दे न्यूमिस्मेटिक, न्यूमिस्मेटिक का मतलब क्या होता है, वो होता है क्या जानते हैं, सिक्कों का अध्ययन, ठीक है। सिग्लियोग्राफी का मतलब आपसे पूछ दे कि सिग्लियोग्राफी का मतलब क्या होता है, ये होता है सील का अध्ययन, यानी मोहर का अध्ययन करना सिग्लियोग्राफी बोला जाता है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा, इन चीजों को एकदम बारीकी से रट के रखना पड़ेगा आपको कि सिग्लियोग्राफी मतलब उसमें सील का अध्ययन किया जाता है, मुहर का अध्ययन किया जाता है। उसके बाद देखिए अभिलेख का अध्ययन जिसमें किया जाता है उसको एपिग्राफी बोलते हैं। उसी तरह आपको ध्यान में न्यूमिस्मेटिक वो है सिक्कों का अध्ययन, वह भी क्वेश्चन पूछा था, न्यूमिस्मेटिक का मतलब क्या होता है, तो आपको याद रखना है सिक्कों के अध्ययन से संबंधित वो होता है, ठीक है, तो ये भी ध्यान में रखिएगा। अब देखिए अगला है बोगचकोई अभिलेख। बोगचकोई अभिलेख जो है उसमें किस वैदिक देवी देवताओं के बारे में चर्चा है, तो उसमें है इंद्र भी है, वरुण भी है और मित्र भी है, यानी ये सभी देवी देवताओं के बारे में चर्चा मिलता है। यानी बोगचकोई अभिलेख में इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य, ये चार देवी देवताओं के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य जिसको बोलते हैं ना, उनके बारे में जानकारी मिलती है, तो इसको रट लीजिएगा, इसको भूलना नहीं है, ठीक है। उसके बाद आज ये अगला सवाल है कि निम्न में से किस ग्रंथ में चौसठ लिपियों के बारे में जानकारी मिलती है, यानी कि चौसठ लिपि के बारे में आपको जब आप भाषा और लिपि का विकास आपको पढ़ा रहे थे तो हम बताए थे चौसठ लिपि के बारे में कहाँ पे चर्चा था, तो ललित विस्तार एगो बुक है उसी में किया गया है, ठीक है, तो इसको रट्टा मार लो। यानी बेसिकली आपको ये याद रखना है कि ललित ललित जो विस्तार बुक है इसमें चौसठ लिपि के बारे में चर्चा मिलती है, और कौन कौन लिपि के बारे में चर्चा मिलती है उसको हम पढ़ाए थे लिपि वाला टॉपिक में, तो उसको देखना पड़ेगा, आप देख लीजिएगा, आपके मतलब प्लेलिस्ट में वो अवेलेबल है, ठीक है। अगला है ज्योतिष को क्या बोलते हैं, वेद का क्या बोलते हैं ज्योतिष को, तो आंख बोलते हैं या नाक बोलते हैं या कान बोलते हैं, क्या बोलते हैं, तो ज्योतिष को वेद का आंख बोलते हैं, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखेंगे, इसको भी याद रखेंगे, ये सभी चीजें हम पढ़ाए हैं, ठीक है, इसको रट लीजिए आप। उसके बाद देखिए महाभारत में कुल कितने पर्व हैं, ये भी सवाल बनेगा। तो महाभारत के बारे में आपको बता दें, महाभारत के लेखक कौन है ये भी आपसे पूछेगा, ठीक है। तो पहली बात तो यही ध्यान में रखिएगा कि महाभारत जो है ना, महाभारत से संबंधित पहली बात ये ध्यान में रखिएगा, पहले लेखक को छोड़िए, पहले आपको जो चीजें बता रहे हैं उसको ध्यान में रखिएगा कि इसमें अठारह पर्व हैं। पहली बात ये हो गया, अठारह पर्व इसका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद इसमें ये याद रखना है कि इसमें जो है ना सबसे बड़ा जो पर्व है वो है शांति पर्व है, ये सबसे बड़ा है, ठीक है। और महाभारत को सबसे पहले बोलते थे जय संहिता, बाद में बोला गया जय भारत, और फिर बोला गया महाभारत। यानी महाभारत ये तब हुआ ना जब इसमें श्लोक की संख्या यानी श्लोकों की संख्या एक लाख हो गया तब इसको महाभारत बोला जाने लगा, ठीक है। उससे पहले इसको जय भारत और जय संहिता बोलते थे, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखेंगे, महाभारत से रिलेटेड इतना चीज आपसे पूछ सकता है। उसके बाद देखिए रामायण कितने खंडों में विभाजित है, तो ये सात खंड में विभाजित है। रामायण के रचनाकार कौन है, तो वाल्मीकि है, ठीक है, जिनको आदि काव्य भी बोला जाता है रामायण को, ठीक है, और वाल्मीकि को आदि कवि भी बोला जाता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। और सात कांड है तो इसमें जो है ना छह हजार से भी ज्यादा श्लोक थे पहले, बाद में इसमें चौबीस हजार श्लोक हो गया, ठीक है, इसको भी ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो इतनी चीजें आपको रामायण से रिलेटेड याद रखना है, ठीक। अब आ जाइए अगले सवाल को देख लीजिए। अगला सवाल आपके लिए क्या है, वो है सत्यमेव जयते। ये तो अभी तुरंत बताए थे, मुंडकोपनिषद से लिया गया है सब सत्यमेव जयते। उसके बाद देखिए वेदांग साहित्य की संख्या कितनी है, छह है, ठीक है। वेदांग साहित्य छह है, कौन कौन है, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, ज्योतिष, छंद, निरुक्त। ये छहों को पढ़ाए थे अलग अलग कि वेदांग साहित्य छह है, कौन कौन है, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, छंद, ज्योतिष, निरुक्त। ये छहों को पढ़ना भी है, याद भी रखना है, और हर एक वेदांग साहित्य को वेद का कुछ ना कुछ बोला जाता है, ठीक है, उसको भी ध्यान में रखिएगा। तो वेदांग साहित्य से रिलेटेड बात को एकदम कंठस्थ करके याद रखेंगे आप। अगला जो सवाल है आपके पास वो है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा गया है और ये भी क्वेश्चन आपका पूछने की संभावना है। दोनों क्वेश्चन पूछेगा, देखिएगा आपके एग्जाम में पूछे या आपके दोस्त के एग्जाम में पूछे, किसी ना किसी यूनिवर्सिटी में ये दोनों क्वेश्चन फिर से रहने वाला है, इसीलिए रट्टा मार लो कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना कौन किया था, तो धर्मपाल किया था, ये याद रखना है। और नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कौन किया था, तो कुमारगुप्त प्रथम किया था, ठीक है। कुमारगुप्त प्रथम जो है ये किस वंश का शासक था, तो गुप्त वंश का शासक था। और उसके बाद ध्यान में रखना कि नालंदा विश्वविद्यालय जो है ना ये बिहार राज्य में स्थित है और बिहार राज्य में राजगीर के निकट है, बड़गांव जो राजगीर का है वहीं पे ये नालंदा विश्वविद्यालय है। और इसके बारे में बोला जाता है यहाँ पे जो है ना सब कोई नहीं पढ़ सकता था, उसके लिए जरूरी था कि वहां का जो इंटरनल एंट्रेंस एग्जाम होता था, यानी कि जो आप वहां प्रवेश परीक्षा देते थे उसको पास कीजिए, तब नालंदा विश्वविद्यालय में आपका एडमिशन होता था, तब आप पढ़िए। वहां पे रहने की सुविधा फ्री थी, खाने पीने की सुविधा फ्री थी, वहां पे बहुत बड़ा धर्मगज जो आपको लाइब्रेरी बताए थे वो बहुत बड़ा लाइब्रेरी था, उसमें आप पढ़ सकते हैं फ्री में। वहाँ बहुत तरह के मतलब विद्वान जो हैं वो थे, मतलब टीचर लोग, वो आपको पढ़ाते थे। तो ऐसी व्यवस्था प्राचीन काल में नालंदा में थी, ठीक है। ठीक वैसे ही विक्रमशिला में भी ऐसी ही व्यवस्था देखने को मिलती है। और विक्रमशिला भागलपुर के अंतीचक में स्थित है, जो कि आप जानते हैं भागलपुर के निकट में ही अंतीचक है, ठीक है, वहीं पे है। कहलगांव एक आप नाम सुने होंगे अगर, तो आप देखिएगा कहलगांव के ही बगल में ये जगह पड़ता है, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा कि विक्रमशिला जो विश्वविद्यालय है इसको धर्मपाल जो पाल वंश का शासक है वही स्टेब्लिश करने का काम किया था, और यह भी तंत्र मंत्र ये सबसे संबंधित ये शिक्षा का केंद्र था, ठीक है। तो इतनी चीजें इससे संबंधित बातों को याद करते हुए आप चलेंगे।
तो देखिए आज के सवाल को आप देखेंगे तो आपके जितने भी यूनिट वन से बनते हैं ना उसको हम कंप्लीट करा दिए। अगले वीडियो में हम लोग जो करेंगे इसको कंटिन्यू करेंगे, इतिहास छोड़ना नहीं है, इतिहास को रेगुलर पढ़ना है और इतिहास को एकदम दस दिन में कंप्लीट तो कंप्लीट करा देंगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव हो गया, इसी तरह आपका दूसरा यूनिट जो है उसका सब्जेक्टिव कराएंगे और फिर उसका ऑब्जेक्टिव कराएंगे, यानी सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव एक एक करके हर एक यूनिट का खत्म। यानी पचास क्वेश्चन अगर हर एक यूनिट से आप क्वेश्चन कर लीजिएगा ना तो आपका कंप्लीट हो जाएगा। इससे पहले भी देखिए ऑब्जेक्टिव एगो कराए थे, उसको नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, उसको और इसको दोनों को देख लीजिएगा तो लगभग यूनिट वन से संबंधित आपका साठ सत्तर क्वेश्चन आपका हो जाएगा, ठीक है। इतना ही करना है एक एक यूनिट का, और पांच यूनिट है लगभग लगभग आप दो तीन सौ क्वेश्चन कर लीजिएगा, दो सौ ना, तो आपका कंप्लीट है, आपको उससे ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी और सब क्वेश्चन आपसे बन जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपने पूरा वीडियो को देखा इसके लिए आभार।